दोस्तों नमस्कार। दोस्तों बात करेंगे Rahu Saptam Bhav के बारे में कि कुंडली में Rahu जब सप्तम भाव में होते हैं दोस्तों तो उसके हमें क्या फल, क्या विवेचना हो सकती है, उसके बारे में आज हम बात करेंगे। दोस्तों अगर आप इस चैनल के ऊपर नए हैं तो आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, इस चैनल को आप ज़रूर सपोर्ट करें दोस्तों, तो आने वाले टाइम में हम लाइव सेशन जो है वो भी शुरू कर पाएंगे दोस्तों। और दोस्तों हमारे द्वारा जो भी वीडियोस अपलोड हो रही हैं आप उनको देख भी रहे हैं, उसके लिए आपका तहे दिल से शुक्रिया दोस्तों। दोस्तों सप्तम भाव के Rahu के बारे में अगर हम बात करें तो पहले आपको Rahu को समझना जरूरी है। जिस भाव में Rahu देव बैठे हैं उस भाव को समझना जरूरी है दोस्तों। अब हम बात करेंगे सप्तम भाव की। दोस्तों जन्म कुंडली में सप्तम भाव जो होता है वो आपके लगन के ऑपोजिट भाव है। मींस लगन आप खुद हो और आपके ऑपोजिट तो दूसरा इंसान होगा जिससे आप अपनी बातचीत करते हो, या आप अपना कोई बिजनेस रन कर रहे हो पार्टनरशिप के अंदर, तो ऑपोजिशन पार्टी जो होगी वो सप्तम भाव होगा। मींस सप्तम भाव आपकी शादीशुदा जिंदगी है, आपकी मैरिज लाइफ है और आपकी गृहस्थी है दोस्तों, आपकी वाइफ भी है। वाइफ के साथ साथ दोस्तों ये भाव बुध के अंडर भी चलता है, तो बिजनेस का भाव भी यही है। बिजनेस में दोस्तों डेली इनकम, चाहे वो आपकी जॉब की हो या अपने बिजनेस की हो या आप कोई ट्रेडिंग कर रहे हो, किसी भी प्रकार की डेली इनकम जो आप अर्न करते हो किसी भी काम के अंदर, तो वो सप्तम भाव से हम देखते हैं। अब दोस्तों Rahu कुंडली में अगर आप इसको प्रिस्क्राइब करेंगे तो कुंडली में Rahu को मिला है बारहवां भाव। बारहवां भाव मीन्स खर्चों का भाव, टेंशन्स का भाव, कहीं ना कहीं ख्याली पका जो पकते हैं हमारे दिमाग के अंदर, सप्तम बारहवें भाव से हम देखते हैं। तो बारहवें भाव के कारक जो Rahu हैं वो वहाँ पे नीच के भी होते हैं और उनका खुद का पक्का घर भी है। तो बारहवें भाव के Rahu जो कारक माने गए हैं, जब वो सप्तम भाव में बैठेंगे तो उनके जो फल होंगे वो बुध और शुक्र के अंडर चलेंगे। अब Rahu और शुक्र की आपस में है दुश्मनी दोस्तों। Rahu शुक्र के फलों को कहीं ना कहीं खराब भी करते हैं और Rahu जब बुध से मिलते हैं तो इंसान के दिमाग में इतने तरह के विचार चलते हैं दोस्तों, उसके खुद के डिसीजन जो है वो ही गलत हो जाते हैं, पेशेंस खत्म हो जाती है, बरकत खत्म हो जाती है दोस्तों। तो हम इस चीज़ को कैसे समझेंगे कि सप्तम भाव में जब Rahu देव बैठते हैं।
तो दोस्तों इस भाव में Rahu शुक्र के अंडर जो फल देंगे कि ऐसे इंसान की जो गृहस्थी होगी वो कहीं ना कहीं टेंशन में चल रही होगी, तलाक के योगा योग बन जाते हैं। शुक्र लग्जरी है दोस्तों, एक्स्ट्रा मार्टियल अफेयर्स जो होते हैं वो भी शुक्र की नेगेटिविटी होती है। जब वो Rahu के साथ मिलते हैं तो ऐसे जातक के आउटर जो रिलेशनशिप बनते हैं शादी के बाद वो भी Rahu और शुक्र की युति के कारण ही बनते हैं। Rahu और बुध की युति अगर समझें तो ऐसे जातक का बिजनेस जो होगा वो कहीं ना कहीं ट्रेडिंग, कमोडिटी, शेयर बाजार, शेयर लॉटरी सट्टा में भी वो जातक जो है वो अपना जो रुचि रखता है और वहाँ से वो घाटे भी खाता है दोस्तों। तो शॉर्टकट मनी सप्तम Rahu और बुध के मेल से बनती है दोस्तों। ख्याली पका चलते रहते हैं। उसके जो दोस्त होते हैं दोस्तों, जो सामाजिक दोस्त होते हैं, वो ही जातक का जो पैसा है वो जो कहीं ना कहीं नुकसान देते हैं दोस्तों। तो पैसा फंस जाना, उधारी का पैसा दिया हुआ फंस जाना Rahu सप्तम की बुरे की निशानी है दोस्तों। जातक के ससुराल वालों से भी ना बन पाना कहीं ना कहीं यहाँ पे Rahu की नेगेटिविटी है। आपने अपनी शादी के टाइम पर इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स जो हैं वो अगर आपने ली हुई हैं तो उसके बाद भी आपके बिजनेस का जो डाउनफॉल है वो शुरू हो जाए, आपके घर में इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स जो हैं वो ख़राब होनी शुरू हो जाएं, तो कहीं ना कहीं आपके घर में जो सीढ़ियां हैं, सीढ़ियों के नीचे अगर टॉयलेट बना हुआ है तब भी ये युति आपको कहीं ना कहीं ख़राब करेगी दोस्तों। बेडरूम के अंदर ब्लू या फिर हरा रंग कर रखा हो तब भी ये नेगेटिविटी है। काले और नीले कपड़े पहनना आपकी वाइफ को अगर पसंद हो तब भी ये युति जो है वो नेगेटिविटी की निशानी है दोस्तों। तो Rahu का अरसा है वो 21 साल, तो इस उम्र में की हुई शादी भी कहीं ना कहीं आपको ख़राब करेगी। शुक्र का अरसा है 25 से 27 साल, इस उम्र में की हुई शादी भी आपको ख़राब करेगी। तो इट मीन्स शादी जो है आपको 28 के बाद करनी है। Rahu और शुक्र के कारण यहाँ पे अगर कुंडली में शुक्र भी पीड़ित हो, शुक्र छठे में हो, अष्टम में हो, तो एक्स्ट्रा अफेयर बिल्कुल ना करें। शादी के बाद अपनी वाइफ से बना के रखें। उनको हेल्थ इश्यूज जब आएंगे तो उनका कारण होगा कि कहीं ना कहीं आपने शुक्र को पीड़ित कर रखा होगा। अगर कुंडली में बुध भी द्वादश में हो तो अगर आप बिजनेस में रुचि रख रहे हैं तो आपको घाटे पड़ेंगे। जातक की शुरुआत जो होती है वो नौकरी से होती है दोस्तों। टेक्निकली इंसान के पास अच्छा ब्रेन होता है अगर कुंडली में बुध अच्छे हों, लेकिन अगर कुंडली में बुध भी खराब हो, शुक्र भी खराब हो और Rahu सप्तम भाव में बैठे हों तो हर तरफ से आपको बदनामी, लड़ाई झगड़े, मीन्स सप्तम भाव आपका पीड़ित रहेगा। सप्तम भाव बिजनेस भी है, आपकी शादी भी है। शादी का देर अवस्था में होना भी Rahu सप्तम की ही निशानी होती है। कहीं ना कहीं रिश्ते आना और आपको रिश्तों का पसंद ही ना आना। और कई बार दोस्तों सप्तम भाव में Rahu के साथ जातक है फ्रॉड जो होता है वो भी हो जाता है।
तो इन चीज़ों को आप ज़रूर समझें। वर्षफल में आप Rahu को देखें, गोचर में भी जब Rahu सप्तम भाव में आते हैं तब भी कहीं ना कहीं मैरिज में वो दिखते हैं, आपको देते ही देते हैं। पार्टनरशिप में काम तभी करें अगर आपकी कुंडली में बुध अच्छे हैं। अगर कुंडली में बुध नाइन्थ हाउस में है, तीसरे हाउस में है, अष्टम में है, द्वादश में है या इलेवेंथ हाउस में भी हो, तब भी पार्टनरशिप आपको वफा नहीं करेगी। आपका पार्टनर ही आपको कहीं ना कहीं से नुकसान दे देगा। चीटिंग, फ्रॉड, ये सब चीज़ें Rahu के ही छलावे हैं दोस्तों। और काले नीले रंग से परहेज रखें, अपने छोटी फिंगर की नेल्स को कभी ना बढ़ाएं। ज़्यादा की स्त्री अगर आंखों में ब्लू आईलैशेस जो है वो लगाने की शौकीन हो तो इन चीज़ों से परहेज रखें। आर्टिफिशियल ज्वेलरी कभी ना पहनें और अपने करेक्टर को हमेशा ठीक रखें। सप्तम भाव का Rahu जो बेसिकली शुक्र को ख़राब करता है, तो आपने अपने करेक्टर को हमेशा ठीक रखना है, अपनी वाइफ से बना के रखनी है। तो इन चीज़ों को आप ज़रूर समझें दोस्तों, तो Rahu सप्तम के फल आपको अच्छे मिलने शुरू हो जाएंगे। बात अगर हम उपायों की करें तो Rahu और केतु जिस भाव में भी कुंडली में बैठते हैं तो उस भाव में उच्च के ग्रहों के हम सहारा लेके उपाय करते हैं, मीन्स सप्तम भाव। और दोस्तों उपायों के स्वरूप यहाँ पे आप एक 16 लीटर का टीन का डब्बा ले लें, उसमें आप गंगा जल भरें और चांदी के चार चकोर टुकड़े उसमें डाल के उसके ऊपर कली का टांका लगा के अपने घर में रखें, अपने बेडरूम में रख लें। लकड़ी के फट्टे के ऊपर रखें किसी ऊंचे स्थान के ऊपर, तो Rahu के फल आपको अच्छे मिलेंगे। शादी के टाइम पे चांदी की ईंट 70 ग्राम की अपने ससुराल वालों से लें। शादी के टाइम पे अपने घर में अपनी वाइफ के वजन के बराबर चावल का स्टॉक जो है अपने घर में हमेशा रखें। और Rahu को कभी भी ख़राब मत करें। मींस अगर आपके घर में इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स ख़राब हो रही हैं तो उनको रिपेयर कराएं, ठीक कराएं। और घर में अपने बेडरूम में स्पेशली किसी भी प्रकार का कोई भी क्लटर जो है वो बिल्कुल ना रखें, तो Rahu के फल आपको अच्छे मिलने शुरू हो जाएंगे दोस्तों। Rahu के फल तभी खराब होंगे अगर कुंडली में बुध खराब हो या शुक्र खराब हो, तो आप अपने इन दोनों ग्रहों को भी जरूर देखें दोस्तों। तो दोस्तों ये वीडियो हमने अपलोड की है Rahu सप्तम के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, इस चैनल को जरूर सपोर्ट करें। और अगर आपका कोई बेसिक क्वेश्चन हो या कोई आपकी सजेशन हो तो आप अपने क्वेश्चन या सजेशन जो है वो अपने कमेंट बॉक्स में हमारे पूछ सकते हैं दोस्तों। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही, धन्यवाद दोस्तों।